चलत गगन भे गिरा सुहाई जय महें से भली भगती दढाई आपकी जय हो आकास वाणी होई भोले ना था आपकी जय हो आपकी जय हो जहां जय जय कार हुआ तो सती ने बहुत बार पूच्छा जदपी सती पूछा बहु भाती तदपी न कहों त्रपुर आ राती लेकिन भोले बाबा ने बताया नहीं मौन हो गए अब मन ही मन सती समझतो गई यह हमसे भूल हो गई छमा करना भया मेरे पागलो जिंदिगी में याद रखना जिंदिगी में कितनी भी भूल कर दो हकीकत ए लेकिना एक दिन सामने आही जाता है सत्थ छिपता नहीं है कोई कितना भी छिपाए जूटी बातें बोलकर तुम चार साल लोगों को बुद्धू बनाओगे एक दिन कोई बुद्ध आएगा तुमारी पॉल खोलकर चला जाएगा इसलिए छमा करना जितनी तागत सत्थ में होती है जो आदमी सच्चा होता है वो दबा करके बोलता है उसे कोई डर नहीं रहता जो बहुत जूटा होता न वो मीटी मीटी मलाईदार बात है बोलता है ताकि उसकी पोल खुल जाए बहुत ज्यादा जूट बाला ब्यक्ति न एक और बड़ी प्यारी तरकीव है जो बात-बात पर यह बोले हम तो जूट कभी बोलते ही नहीं समझे यो यह कभी सच नहीं बोलता है कई लोग हमसे मिलते हैं महराज हम तो आद तक जूट नहीं बोले और जब उनको परचा बनाओ जूटो ही जूटो करे सब ठटरी को ब वक्का है उसे प्रमाणफत्र नहीं देना च्छमा करिएगा एडवर्टाइजमेंट सत्त का नहीं किया जाता मिलावट का प्रचार किया जाता है जो वाका और साचा होता है न उसका एडवर्टाइजमेंट खुदबाखुद लोग करते हैं हां जो अपने मूँ से महमा गा समझ जाओ रामई के पूरे हैं जो कुछ करेगा ना अपने आप लोग बोलेंगे नेता जी कुछ करेंगे तो जनता अपने आप बोलेंगे गुरू जी कुछ करेंगे तो चेला जी अपने आप बोलेंगे भगवान कुछ करेंगे तो भक्त अपने आप बोलेंगे किसी के घर की बीमारी भगवान ठीक कर दें तो फिर टीवी नहीं लगानी पड़ती भगत अपने आप गुण गाता फिरता कि जय हो वे बजरंग वली की हमान लड़का ठीक कर दिये बागे सुरवाले हर्मान जी सत्ता छिप्ती नहीं है मेरे पागलो जूट रुकता नहीं है सती ने जूट बोला पकड़ा ले बाबा समाधी में बैठ गई लागी समाधी अखंड अपारा क्यों ये बहुत अच्छा उपाए है काउ के घर में ज्यादा लुगाई से हैरान हो ना राम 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 मूँ बंद कर लो एक अभी न्यूज में पेपर छपा रहा लुगाई के कारण साट साल तक बहरा होने का नाटक करता रहा ये खसम हाँ हाँ साट साट ये अभी कुछ दिर पहले न्यूज छपा रहा खबर नी कौन्च नी अब आप कहो तो हम दूइ चार दिन में ढूड के बताएं लुगाई के कारण साट साल तक बहरा अब बताओ कितना बड़े दिल का आदमी नहीं होगा है घर में लड़ाई हो ना बड़िया हो पाए हम नहीं करें रामाड करी संकर सहज सरूप समारा लागी समाधी अखंड अपारा सती जी को परित्याग कर दिया अब ये कोई बात बोलें हम बोलें ये उदाहरन दें ये सत्तता को सत्तता को बताने के लिए कई प्रस्थतियां दें उससे अच्छा है मौन हो जाओ एक एक ब्यप्ति आया बोले महराजी आपकी कथा में तो सबका उपाय है मानलो हमें किसी महमान को मिलना नहीं फिर भी वो मूर पे चड़ाता कोई उपाय है हमें का है हमें का भी ये कोई ऐसा आजमी आजाए जिसको मिलना नहीं वो बार-बार परिशान करे न तो तुमें काम करना जैसे ही वो आता दीखे तो जूट मूट की माला सीताराम सीताराम वो नजदीक आये वो तुम से पूछे कैसे हो सीताराम सीताराम दू चार मिनट बैठेगा वो भग जाएगा और जादा परिसान करे है तो एक गो मुखी बगल में रखना वो आवे अच्छा बहिया कैसे हो सीताराम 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 एक माला उसको पकड़ा देना ले तू भी जब तो वो एक माला तो जवर्जस्ती में जब ही देखा पर कहेगा अच्छा बहिया अब हमें बहुत काम है हमें जाना है भजन कैसा उपाय है काउ के घर में बहुत लडाई होती हो न, बहुत लडाई और जादा तर लोग यहां प्रताडित ही बैठे लोगाई प्रताडित होते हैं, घर से प्रताडित होते हैं और कई लोग अच्छे भी बैठे हैं, सब एक जैसे नहीं है हो सकता किसी का सीरियस केस हो बोलना पाता हो विचार अनेक प्रकार के केस होते हैं घर में लडाई बहुत होती हैं बड़िया हो पाय है संकर जी की यह चौपाई पड़ो लागी समादी अखन ने अपारा लागी समादी अखन ने अपारा संकर सहज सरूपे समारा लागी समादी अखन ने अपारा महा अदेव ध्यान मगन बैठते लडाई हो वे घर में तो तुम भी एक काम करो पती बहुत लड़ रहा हो ना तो माला लेके बैठ जाया को दो फायदे हैं पूछो क्या एक तो लडाई बहुत जल्दी बंद हो जाएगी दूसरा पिटाई नहीं होगी हाँ हाँ बड़िया उपाय है पती भी पतियों से भी निवेदन है देवी जी बहुत तेज होना बहुत लडाई होती हो और जहां वो प्रवचन सुनाना सुरू करें सोई तुम सिता राम सिता राम सीता राम सीता राम षीता रहां वह जयों गाली देवें तों त्यों तुम पाए हैं रामेन बाबा समाधी में बैट गए